कौन कहता है कि आसमां में छेद हो नहीं सकता, एक पत्थर तबीयत से उछालो तो यारो। जी हाँ दोस्तों नमस्ते। आज हमारे स्टूडियो में हमारे बीच उपस्थित हैं हमारे विशेष मेहमान सरोज जी गुजर, जिनका हाल ही में पटवार भर्ती परीक्षा में चयन हुआ है। तो हम जानना चाहेंगे कि सरोज जी का पटवार भर्ती में चयन होने के बाद में वो कैसा अनुभव कर रहे हैं।
सर, मुझे पटवार में चयन होने के बाद में बहुत बड़ी खुशी है। खुशी होगी क्योंकि मैंने बहुत सी असफलताओं का सामना किया है। बहुत बार असफलता आने के बाद बहुत दुखी भी हुई हूँ और अब सफलता मिली है तो मुझे बहुत खुशी हो रही है।
बिल्कुल खुशी होनी भी चाहिए और असफलताओं से गुजरने के बाद में जब सफलता प्राप्त होती है तो उसका एहसास तो बिल्कुल सरोज जी अलग ही होता है। तो हम और हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि आपकी इस सफलता के पीछे क्या कारण रहे और कौन-कौन हेतु रहे जिससे कि आज आपका सरकारी भर्ती परीक्षा में चयन हुआ है।
देखिए सर, मैं अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता, अपने सासू ससुर के साथ अशोका कोचिंग के गुरुजनों को देना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ से बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ पाया है। यहाँ से मैंने ऑफलाइन कोचिंग भी की है और लॉकडाउन के बाद मैं लगातार ऑनलाइन जुड़ी हुई हूँ अशोका कोचिंग से, इसलिए मेरी सफलता में अशोका कोचिंग का भी बहुत बड़ा योगदान है।
बिल्कुल, कोरोना काल के बाद में जैसा कि सरोज जी ने बताया कि अशोका डिजिटल गुरु से इन्होंने ऑनलाइन भी अध्ययन किया है, तो कहीं ना कहीं अशोका के लिए ये बहुत ही खुशी की बात है कि उनके विद्यार्थियों का लगातार भर्ती परीक्षाओं में चयन हो रहा है। तो हम जानना चाहेंगे, साथ ही हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे कि किस तरीके से मेहनत की जाए और सफलता किस तरीके से प्राप्त की जाए। तो आप हमारे दर्शकों तक अपना अनुभव शेयर कीजिए कि कितने घंटे और किस तरीके से मेहनत करें कि बच्चों का भर्ती परीक्षाओं में चयन हो।
सर, वैसे तो सफलता का कोई शॉर्टकट तो है नहीं, सफलता के लिए हमें लंबे समय तक तो संघर्ष करना ही होगा। तो मेरा सबसे यही कहना है कि हम कभी कभी क्या करते हैं कि अगर हमने एक दो चार एग्ज़ाम दिए, हम असफल हो गए तो हम सोचते हैं कि पता नहीं किसके लिए बनी है नौकरी और हम छोड़ देते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। अगर हमें सफलता प्राप्त करना है तो हमें संघर्ष करना ही होगा और बिना संघर्ष के अगर हमें कोई सफलता मिले भी तो वो थोड़े दिन की सफलता होती है, यानी कि उसका कोई मज़ा नहीं होता।
हाँ, बिल्कुल आपकी बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ कि सफलताओं तक पहुँचने के लिए कई असफलताओं का सामना करना पड़ता है और इस सफलता का एहसास मैंने स्वयं ने 2017 में जब व्याख्याता भर्ती में मेरा चयन हुआ तो उस समय मेरे को पता चला कि लगातार असफल होने के बाद में जब कोई व्यक्ति होता है तो सफल होता है तो उसको एक अलग ही आनंद की अनुभूति होती है। तो आज आप हमारे स्टूडियो में पधारे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है और हमारी ओर से और अशोका कोचिंग के पूरे परिवार की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत साधुवाद, धन्यवाद।